BA part second year philosophy paper second logic. Welcome बच्चों, मैं Heeru Pherwani associate professor government college Ajmer. बच्चों, पिछले लेक्चर में मैंने आपको मिल्स मेथड पर विस्तार से समझाया था। आज हम अगला टॉपिक लेंगे Hypothesis या प्राकल्पना। प्राकल्पना जैसा कि नाम से स्पष्ट है, प्रा मीन्स पहले से ही, कल्पना यानी वैज्ञानिक अनुसंधान में प्रत्येक वैज्ञानिक जो है किसी भी समस्या की जब वो व्याख्या करना चाहेगा तो एक संभावित व्याख्या मान करके ही उस अनुसंधान को प्रारंभ करेगा। यानी जब वो किसी भी सिद्धांत पर पहुंचना चाहता है तो पहुंचने से पहले उस विषय विशेष की घटना के कार्य और कारण के संबंध में पहले से ही वो कोई विचार बना लेता है। तो जो ये विचार है, ये विचार ही उस सिद्धांत या घटना के लिए प्राकल्पना कहलाती है। यानी अपने रिसर्च में इस प्राकल्पना को प्रारंभिक बिंदु मान करके अपने अनुभवों से और निरीक्षण के माध्यम से तथ्यों को इकट्ठा करता है और फिर ये पता लगाता है कि ये व्याख्या जो है अनुभवों के द्वारा समर्थित है या नहीं। यदि हमारे अनुभव में आए हुए जो उदाहरण हैं वो प्राकल्पना का यदि अनुमोदन करते हैं या समर्थन करते हैं तो वो एक सही व्याख्या के रूप में स्वीकार कर ली जाती है, अन्यथा कोई दूसरी प्राकल्पना बना ली जाती है। तो इस तरह से प्राकल्पना जो है किसी भी समस्या का एक अस्थायी समाधान है, या जब तक सत्यापित नहीं होती समस्या का कोई वास्तविक हल नहीं निकलता। तो व्यवस्थित एक वैज्ञानिक अनुसंधान में प्राकल्पना का बहुत ही एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। ये वैज्ञानिक को निरीक्षण भी और परीक्षण की भी दिशा बताती है और इस प्राकल्पना के आधार पर हम अपने अनुसंधान को विशेष विशेष बिंदुओं पर केंद्रित कर सकते हैं और हमारी ऊर्जा जो है प्राकल्पना को बल देने वाले प्रमाणों को एकत्र करने में लग जाती है।
तो यह वैज्ञानिक अनुसंधान का एक प्रारंभिक बिंदु माना गया है और इसे वैज्ञानिक अन्वेषण का दिशा निर्देशक भी माना गया है। जितने भी वैज्ञानिक हैं, सभी अपने अपने क्षेत्र में जो रिसर्च करते हैं, जो अन्वेषण करते हैं, वो प्राकल्पना से ही प्रारंभ होते हैं और उसके सत्यापन पर ही समाप्त होते हैं। जैसे एक इतिहासकार है, जासूस है, समाजशास्त्री है, वैज्ञानिक है, सभी प्राकल्पना का बहुत अधिक मात्रा में उपयोग करते ही हैं। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ ज्ञान के क्षेत्र में ही प्राकल्पना की रचना होती है, जांच होती है और सत्यापन होता है। हम अपने दैनिक जीवन में, हमारा जो सामान्य जीवन है, उसमें भी इसका उपयोग जो है समस्याओं को समझने में और उसको सुलझाने में किया जाता है। मान लो मैं घर वापस आकर देखती हूँ कि मेरा बेटा जो है स्कूल से वापस नहीं लौटा है, जबकि वो हमेशा इस समय तक लौट आता है। तो मैं ये अनुमान लगाना शुरू कर देती हूँ और सोचने लग जाती हूँ कि शायद उसकी बस छूट गई होगी या ट्रैफिक के कारण उसकी बस को देर हो गई होगी। तो ये जो वैकल्पिक सुझाव हैं या समाधान है, ये ही प्राकल्पना कहलाती है। तो एक प्राकल्पना जो है वो किसी घटना की संभावित व्याख्या या सुझाव मात्र है। यह किसी भी समस्या का संभावित या एक अस्थायी समाधान है, स्थायी नहीं। क्यों? कोई भी प्राकल्पना तब तक वास्तविक समाधान नहीं है जब तक उसकी जांच या सत्यापन न हो। तो इसलिए सारी प्राकल्पनाएं जो हैं पुनर्विचार पर आधारित है, संशोधन यहाँ तक कि अस्वीकृति के योग्य भी हो जाती हैं। ठीक है। तो प्राकल्पना वैसे तो अन्वेषण के सभी क्षेत्रों में महत्वपूर्ण होती है, परंतु इसकी रचना कैसे की जाती है ये देखा जाए कि प्राकल्पना की रचना जो है वो मैकेनिकल नहीं होती है, यांत्रिक नहीं होती है। एक अच्छी प्राकल्पनिक की रचना का कोई एक निश्चित नियम नहीं होता है। सही सही प्राकल्पनिक की रचना रचना करना हमारी बुद्धि का एक काम है। इसमें वैज्ञानिक की दूरदर्शिता देखी जाती है, उसकी प्रतिभा और उसकी मौलिकता का महत्वपूर्ण स्थान रहता है। ठीक है। क्यों? क्योंकि केवल प्रशिक्षित मस्तिष्क जो है वही घटनाओं के उपयुक्त और संदर्भ से युक्त पहलुओं को दे सकता है, जिसे दूसरे गौर नहीं कर पाते हैं। तो डे मॉर्गन लिखते हैं कि प्राकल्पनाएं जो है नियमों से नहीं बनती, बल्कि दूरदर्शिता से बनाई जाती है, जिसका हम पहले से कोई भी विवरण नहीं दे सकते हैं, क्योंकि इसके जो धारक हैं कि निश्चित नियमों के अनुसार काम नहीं करते हैं।
और प्राकल्पना जो है, अनेक समस्याओं को समझने और विश्लेषित करने के लिए भी हम करते हैं, ठीक है। अब है प्राकल्पना के प्रकार, यानी किस किस प्रकार की प्राकल्पनाएँ हो सकती हैं। तो सबसे पहली प्राकल्पना का प्रकार है नियम के विषय में पूर्व कल्पना करना। यानी जब किसी घटना के विषय में हमें ये मालूम नहीं होता कि वो घटना किस नियम से होने वाली है तो उस घटना के नियम की हम पहले से ही कल्पना कर लेते हैं। उदाहरण के लिए आपने आइंस्टीन, न्यूटन ये नाम सुने हैं। न्यूटन को पेड़ से सेब के नीचे गिरने का नियम पहले पता नहीं था, लेकिन उसने गुरुत्वाकर्षण के नियम की कल्पना बनाई तो गुरुत्वाकर्षण के नियम का कल्पना बनाने के बाद ही वो सिद्धांत रूप में ये प्रतिपादित कर पाए कि जितनी भी चीज़ें ऊपर से नीचे गिरती हैं वो गुरुत्वाकर्षण के नियम के कारण ही होती हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि सभी वैज्ञानिक नियम जो है प्राकल्पना ही होते हैं। जब कल्पना का सत्यापन हो जाता है तो वो नियम सिद्धांत बन जाता है, ठीक है। तो ये थी नियम के विषय में पहले से ही कल्पना करना। दूसरा प्रकार है इसका कि कर्ता के विषय में पूर्व कल्पना, यानी किसी भी घटना में हमें जब कर्ता का पता नहीं होता तो कर्ता के विषय में पहले से कल्पना करनी पड़ती है। जैसे किसी मकान में चोरी हुई है और दरवाज़ा खुला है, सामान भी जगह जगह बिखरा पड़ा है, तो हम ये कह सकते हैं कि ज़रूर यहाँ चोरी हुई है। और इसके अलावा भी दो तीन सबूत और मिल जाएं, खिड़की टूटी हुई हो, दीवार में सेंध हो, तो ये और स्पष्ट हो जाता है कि चोरी किस तरह से हुई है। किंतु चोरी किसने की है ये हमें पता नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर कर्ता के विषय में प्राकल्पना की जाती है। अब यहाँ मकान मालिक को किसी पर शक भी हो सकता है तो वो पहले से कल्पना बना लेता है कि चोरी उसने की होगी। फिर इस पूर्व कल्पना की जांच की जाती है। जांच में यदि वो निर्दोष पाया जाता है तो फिर दूसरी प्राकल्पना बनाई जाती है। तो इस तरह से कर्ता के विषय में भी पूर्व कल्पना की जाती है। तीसरी बताई इन्होंने परिस्थिति विन्यास के विषय में पूर्व कल्पना, यानी नियम के बारे में पता हो, कर्ता के विषय में बारे हो, लेकिन परिस्थितियों के विषय में आपको नहीं पता हो तो परिस्थितियों के समूह का विशेष प्रकार से स्थापित होना, जैसे रुई है, चिंगारी है, पेट्रोल है, आग है, एक साथ ये सारी चीज़ें उपस्थित हैं तो ऐसा परिस्थिति विन्यास बन जाता है जिसमें आग लगने की संभावना हो जाती है। टॉलमी का सिद्धांत था कि पृथ्वी जो है सौरमंडल का केंद्र बिंदु है, यानी सूर्य, चंद्रमा आदि ग्रह जो है पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। किसी समय यह सिद्धांत स्थापित और मान्य था, लेकिन बाद में कोपरनिकस की क्रांति जब आई तो उनके सिद्धांत द्वारा ये चुनौती दी गई।
और उन्होंने ये प्राकल्पना भी स्थापित की कि सौरमंडल का केंद्र बिंदु सूर्य है, ना कि पृथ्वी। यानी सारे ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, इसे सौरमंडल की व्याख्या करना संभव हो सका। इसलिए परिस्थितियाँ यानी कि परिस्थिति विन्यास के संबंध में प्राकल्पना सिद्ध हो जाती है। यहाँ नियम तथा कर्ता का पता हो तो परिस्थिति विन्यास की कल्पना हो सकती है, और नियम तथा परिस्थिति का पता हो तो कर्ता के पूर्व की कल्पना भी की जा सकती है। ठीक है, तो ये थे प्राकल्पना के ये तीन प्रकार। ओके, कल हम करेंगे प्राकल्पना की शर्तें। Okay, thank you.